द मुकेश राजपूत शो में आप सबका स्वागत है। आज की हमारी शो की मेहमान भी बहुत खास हैं। नब्बे के दशक में आप इनको दूरदर्शन की टीवी स्क्रीन पर देखते थे, ये एंकरिंग करते नजर आती थी। उससे पहले आपने इनको कई फिल्मों में भी देखा। ताल्लुक इनका कश्मीर से रहा। बहुत सारी फिल्मों में इन्होंने काम किया, बाल कलाकार के तौर पर भूमिका निभाई। अब जिस भूमिका में ये हैं उस भूमिका में सुनकर कुछ लोग डर से जाते हैं, सहम से जाते हैं कि ना जाने अगर इनका सामना हुआ तो क्या होगा। बिल्कुल ठीक समझे आप, आजकल ये हरियाणा महिला आयोग की अध्यक्ष हैं और जब भी महिला आयोग का नाम आता है तो जिस तरीके से पुलिस का नाम सुन के लोग थोड़े से डर जाते हैं, सहम जाते हैं, वैसे महिला आयोग भी काफ़ी डराने का काम करते हैं, या यूं कहिए कि आग को पानी का भय बना रहे उस भूमिका में है। हमारी मेहमान हैं रेणु भाटिया। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
शुक्रिया मुकेश जी।
तो तारुफ में तो जो मैंने बताया, मुझे तो जो आपकी थोड़ी बहुत धुंधली सी यादें हैं वो दूरदर्शन की हैं।
जी।
उस वक्त आप दूरदर्शन में एंकरिंग किया करती थी, नब्बे का दशक था।
जी।
आप दिल्ली में थे तो हम नाइन्टी फाइव से शिमला में थे, तो ये सिमिलरिटी है। आप भी बाल कलाकार रहे, हम भी बाल कलाकार रहे।
जी। <laughs> जी, बहुत अच्छे।
तो आपने भी कुछ फिल्मों में काम किया, हमने शिमला में रहते हुए कुछ फिल्मों में काम किया।
जी।
तो आज जो आपकी ज़िंदगी के अलग-अलग फ़लसफ़े हैं उनको जानने की कोशिश करेंगे, कुछ पन्ने पलटने की कोशिश करेंगे।
जी।
कहाँ पैदा हुई, ज़िंदगी का सफ़र वहाँ से यहाँ तक कैसा बीता?
अ, मेरा जन्म श्रीनगर कश्मीर में हुआ और मैं विभाजन के बाद आए हुए परिवारों की बेटी हूँ। बेसिकली पीओके से हूँ। पीओके के बाद जब कुछ लोग हमारे परिवारों के वहाँ सताए गए तो उनमें से एक परिवार हमारा था जो श्रीनगर आकर सेटल हुआ। और मेरा जन्म श्रीनगर में हुआ, रतन रानी हॉस्पिटल में। मेरी शिक्षा दीक्षा प्रेजेंटेशन कॉन्वेंट श्रीनगर की हुई और उसके बाद हम उधमपुर और फिर देहरादून शिफ्ट हुए।
जी, तो मतलब पहले आप पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में सताए गए, उसके बाद कश्मीर आए तो वहाँ पे सताए गए और फिर रिफ्यूजी बन गए और देहरादून सेटल हो गए।
जी। वहाँ पर सताए गए। जी, दादका मेरा देहरादून का है, तो लेटेस्ट शिक्षा जो थी विवाह से पूर्व वो फिर देहरादून में हुई।
जी, तो ये जो सफ़र रहा आपका पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर से हिंदुस्तान का जो कश्मीर है, हमारा अपना कश्मीर है, हालांकि हम तो जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसको भी अपना ही मानते हैं, और अमित शाह ने तो संसद में कह दिया कि वो भी हमारा ही होगा।
अपना ही मानते हैं।
तो वहाँ से फिर जो देहरादून का सफ़र था उस दौरान कौन-कौन सी चीज़ें खास रही जीवन में?
अम, बहुत अच्छा सफ़र नहीं रहा मुकेश जी वो मेरा, बिकॉज़ uh, कश्मीर में ही जब मैं तीसरी कक्षा में थी, मेरे माता-पिता का एक एक्सीडेंट में देहांत हो गया, तो दादाजी के द्वारा मैं पाली गई, फिर उनकी देख-रेख में मैं बड़ी हुई, तो इसलिए वो एक टफ टाइम था मेरी लाइफ का। लेकिन आज जब मैं अपने जीवन को देखती हूँ तो मुझे ऐसे लगता है उस टफ टाइम ने मुझे मजबूत किया और आज मैं आज की बेटियों को मजबूत कर पा रही हूँ अपने एग्जाम्पल्स के साथ। तो कभी-कभी ऐसे लगता है शायद भगवान ने इम्तिहान लेने के लिए वो सब किया था ताकि मैं आज एक शिक्षिका बन सकूँ उन बेटियों की जो आज टफ टाइम से गुजर रही हैं। तो मुश्किल दौर तो रहा लेकिन बहुत कुछ सीखा।
जी, आपने एक फिल्म में भी काम किया था जो बेनज़ीर भुट्टो पर बनी थी और बेनज़ीर भुट्टो की लुक्स और आपकी लुक्स काफ़ी मिलती जुलती हैं, इसी के चलते काम मिला?
जी। जी। आ, नहीं, इसके पीछे एक छोटी सी स्टोरी आपको बताऊंगी। दूरदर्शन में काम करने के दौरान अम, दो सीरियल्स बन रहे थे, तमस और पाक हिंद।
जी।
तो उस में राजीव गांधी जी का और इस तरह का कुछ रोल था जिसमें मुझे भी बेनज़ीर का लुक के हिसाब से रोल मिला था, परंतु वो सीरियल स्टार्ट नहीं हो पाया। और ये बात किसी एक पत्रकार साथी को याद थी जो अमर उजाला के चीफ रहे 2008-9 में नोएडा।
जी।
अ, मुझे तो भूल गया था ये सब, लेकिन जिस दिन बेनज़ीर की हत्या हुई उस दिन मैं 102-3 बुखार में थी और घर पे थी। सडनली एक साथी का फ़ोन आता है अमर उजाला से, फरीदाबाद के, क्योंकि मेरा निवास वहाँ पर है, तो उन्होंने कहा कि हमारे ब्यूरो चीफ अमर उजाला के आपसे तुरंत मिलना चाहते हैं आज ही आज। तो मैंने कहा ऐसा क्या, मुझे बहुत तेज़ बुखार है, क्योंकि मैं उन दिनों में पार्टी प्रवक्ता थी, सिटिंग डिप्टी मेयर थी फरीदाबाद की, तो मुझे लगा शायद उस नाते, परंतु उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, आप बुखार से उठिए दो मिनट और आप टीवी देखिए।
जी।
तो मैंने टीवी ऑन किया तो देखा बेनज़ीर की हत्या, उसका ये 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 करके न्यूज़ फ्लैश हो रही थी। तो मैंने कहा तो हाँ बेनज़ीर की हत्या का मैं देख रही हूँ, बताइए। तो कहते हैं नहीं नहीं, आप फटाफट अपना ड्रेसअप वैसा करिए, हम लोग आ रहे हैं आपके। तो अभी तो बेनज़ीर की न्यूज़ चल रही थी, ना जाने कौन-कौन से चैनल के लोग मेरे घर पे पहुँचे, नेशनल इंटरनेशनल सब चैनल्स के, और ये कहाँ से बात लीक हुई कि कभी मेरे को बेनज़ीर का किरदार मिला था। तो मेरे को फिर वैसा ही वाइट सूट पहनाया गया, दुपट्टा और वो सारा लुक दिया गया। यूट्यूब पे ये फिल्म भी है सैंतीस मिनट की, बेनज़ीर एक हत्या, दी मर्डर।
क्या नाम है फिल्म का? हाँ हाँ।
तो आ, उन्होंने फिर मेरे को चल के दिखाई है बेनज़ीर कैसे बैठती थी, कैसे बोलती थी, ये सारा मुझसे करवाया।
और अमर उजाला का फ्रंट पेज पे एक बड़ा आर्टिकल छपा, अभी हिंदुस्तान में ज़िंदा है बेनज़ीर।
वाह क्या बात है। इसलिए कहते हैं कि चाहे कर्म अच्छे हों या बुरे हों, आपका पीछा करते हैं।
<laughs> जी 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 जी।
तो ये फिल्म रिलीज़ उस वक्त नहीं हुई, लेकिन उस जब समय आया,
तो जी नहीं, 28 28 कंट्रीज़ में आ, ये फिल्म रिलीज़ हुई, जियो टीवी ने दिखाई।
नहीं उसके उसके मरने के बाद, हाँ हाँ, पहले जो प्लान किया गया था वो नहीं हुआ।
जी जी जी, मरने पर उस ज़माने में तब नहीं हो पाई।
मतलब ये हुआ कि जो कुछ मिलता है आपको समय पे ही मिलता है, समय से पहले नहीं मिलता कुछ भी।
समय पे मिलता है, बिल्कुल, ये साबित करती है बात।
जी,
जी, इस बात ने साबित किया। तो इस फिल्म की फिर शूटिंग के लिए लाहौर के लिए डायरेक्टर्स वगैरह ने की, और आपको ध्यान हो स्टार टीवी जो अब एबीपी है, इनके एक स्टार न्यूज़, हाँ।
स्टार न्यूज़ हुआ करता था।
इनके एक प्रोड्यूसर ने ये फिल्म बनाई थी, विष्णु करके। और तब हम लोगों ने लाहौर जाने का प्लान बनाया, लेकिन ऐसा मालूम पड़ा मुझे कि कुछ लोगों ने ऐसा थ्रेट किया कि ये असली बेनज़ीर मार दी है, नकली को भी मार देंगे।
अच्छा,
तो फिर ये शूटिंग सारी अरावली हिल्स के आसपास और वहाँ फिर कराई गई, आस पड़ोस में कर लिया।
मतलब आपके पड़ोस में ही कर लिया फिर। जी
और इस फिल्म में अगर आप जब देखेंगे तो जिन लोगों ने कम्युनिटी पार्ट प्ले किया है हज़ारों की तादाद में, वो वो लोग हैं जिनको माननीय आडवाणी जी ने और थोड़ा सा उस समय दूरदर्शन की वजह से मेरा सहयोग रहा इसमें, जिनको हमने यहाँ पर रीसेटल किया है इंडिया में। कुछ को मजनू का टीला गुरुद्वारे के पीछे, कुछ को फरीदाबाद राजीव कॉलोनी में। ये वो पाकिस्तान से आए हुए रिफ्यूजी लोग हैं, हिंदू लोग, जिनको वहाँ मुसलमान करने की कोशिश की जा रही थी।
जी।
तो बेनज़ीर इनकी फेवरेट हुआ करती थी।
बेनज़ीर,
तो मेरी शूटिंग पे ये सारे लोग वो वाला अपना पहनावा पहन के, जब आप फिल्म देखेंगे उसमें तो जियो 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 बेनज़ीर जियो जियो करके इन्होंने नारे उस टाइम किए।
जी, बेनज़ीर को लेकर आपको तो शायद मालूमात होगी, आप रेणु भाटिया हैं, वो बेनज़ीर भुट्टो थी, और हमारे जो इन लॉज हैं वो भाटी हैं, और जो कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं ये भी भाटी से ताल्लुक़ रखते हैं।
वो भाटी हैं जी, भाटीज़ हैं जी
तो बेनज़ीर का जो परिवार है वो भी राजस्थानी राजपूत जो हैं भाटीज, वहीं से कन्वर्ट होके बने हैं।
जी, राजपूत परिवार जी जी, सेम है, तनोट माता, कुलरिया रायमा और छत्रपाल देवता।
आप लोगों की कुलदेवी भी शायद तनोट माता ही होंगी। हाँ हाँ हाँ, तो दुनिया छोटी सी है, और इसमें हो सकता है कि कभी-कभी राजनीतिक तौर पर हम फ़ायदा उठाने के लिए हिंदू की बात करते हों, मुस्लिम की बात करते हों, लेकिन दुनिया बहुत छोटी सी है।
बहुत छोटी दुनिया है, बहुत सुंदर <laughs> जी, बहुत छोटी है
कश्मीर भी बहुत छोटा सा है, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का भी एक ही हुआ करता था।
जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए, ये बहुत अच्छी यादें जो थी आपने हमारे साथ साझा की। बेनज़ीर की जिस दिन हत्या हुई थी उस दिन मैं बाई the way Shimla में था, और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री उस वक्त वीरभद्र सिंह हुआ करते थे, तो मैं उनका इंटरव्यू लेने के लिए वहाँ पे गया हुआ था।
जी। जी। जी।
तो उन्होंने भी बेनज़ीर भुट्टो को लेकर अपनी यादें हमारे साथ साझी की और कहा कि जब बेनज़ीर शिमला आई थी तो मैं एमपी होता था, मैंने उनको पूरा माल रोड घुमाया, बहुत खूबसूरत थी।
ताज़ा की जी। जी। जी, बहुत सुंदर थी, बहुत सुंदर।
और जब वो कह रहे थे कि बहुत सुंदर थी तो वीरभद्र सिंह भी अंदर से बहुत चहक रहे थे।
<laughs> कश्मीर की ब्यूटी अपने आप में एक मिसाल है।
तो सबकी यादें जो हैं, हाँ जी। और आपका जो ताल्लुक है कश्मीर से ही है, तो इसीलिए आपको बेनज़ीर
जी, जी, प्रॉपर श्रीनगर। बेनज़ीर भुट्टो की और मेरी दो तीन सिमिलैरिटीज़ थी, वो उस समय इंटरव्यू के दौरान बातें सामने आई थी कि बेनज़ीर कश्मीर से थी, उनके पति उस समय राजनीति नहीं करते थे, उनकी दो बेटी एक बेटा थे, तो मेरा और उनका ये सारा मैटर सेम काउंट होता था।
जी।
तो उस समय इंटरव्यूज़ में ये बहुत चला कि दोनों बेनज़ीर्स की हिस्ट्री भी सेम है।
क्या बात है, क्या बात है। हाँ, तो ये कुछ अच्छी यादें जो वक्त हमें यादों के तौर पे छोड़ जाता है कभी-कभी।
जी, यादें हैं। जी। और मुकेश जी, आपको ध्यान हो उस समय आ, पाकिस्तान के चुनाव थे थोड़े ही दिन में, क्योंकि बेनज़ीर लंदन से चुनाव के लिए आई थी और थोड़े समय में उनके चुनाव थे और बाद में 16 सीट की वृद्धि जरदारी जी को मिली थी।
हाँ बिल्कुल।
और न्यूज़ में भी ये आ रहा था कि बेनज़ीर की फिल्म ने 16 सीटों की बढ़ोतरी दी।
अच्छा,
जी, उस समय ये जियो न्यूज़ में आता था।
तो उन्होंने कभी आपको इनवाइट नहीं किया पाकिस्तान आने के लिए?
आ, हम लोग थोड़ा डर गए कि असली बेनज़ीर मार दी, नकली बेनज़ीर मार देंगे।
वह रेणु भाटिया किसी से डरती तो नहीं है?
नहीं नहीं, आ, जो जोक्स अपार्ट, नहीं ऐसा कुछ नहीं उस तरह।
हाँ हाँ हाँ। अब हम रेणु भाटिया पर आते हैं। रेणु भाटिया आजकल महिला आयोग की अध्यक्ष हैं haryana की, और महिला आयोग को लेकर जो पुरुष वर्ग है, या यूं कहिए कि कुछ जो आधा महिला वर्ग है, वो भी डरा डरा सा रहता है।
जी जी।
पुरुष वर्ग कौन सा? जो आ, साथ में काम कर रहा है महिला अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ, अपने सीनियर्स के साथ।
जी। जी।
तो कुछ महिलाएं, मैं सबका नहीं कहूँगा, वो उनको डरा के रखती हैं कि अगर काम के लिए भी कुछ कह दिया तो तुम्हारी शिकायत महिला आयोग में कर दूंगी, और महिला आयोग में शिकायत गई तो सुनी महिला की जाएगी, सुनी महिला की जाएगी, पुरुष जो है उसको अपनी असलियत साबित करनी होगी।
यानी मुझे गब्बर बना दिया आप लोगों ने। <laughs> जी।
तो ये जो भय है पुरुष वर्ग में महिला आयोग को लेकर, ये कहाँ तक सही है?
जी जी जी।
और क्या ये जो महिला आयोग का डर है, कुछ ऐसे लोग जो काम नहीं करना चाहते हैं, काम से बचना चाहते हैं, वो सिर्फ आरोप भर लगा दें और उसका जो विक्टिम है वो खुद को दिखाकर पुरुष वर्ग को विक्टिम बना दे।
जी। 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 अम, आपकी बहुत सी बातें सच्चे हैं और बहुत सी थोड़ी सी कॉन्फ्लिक्ट में है, मैं उनको क्लियर करना चाहूँगी ज़रूर। एक कहावत है, भय बिन प्रीत ना होए, तो भय बहुत ज़रूरी है, लेकिन डर के आगे जीत है।
हम्म, जीत है। हम्म,
तो डर ऐसा होना चाहिए जो जेन्युइन हो, डराना भी ऐसा चाहिए जो जेन्युइनिटी पे हो। और जो आप कह रहे हैं कि पुरुषों का एक अलग मानसिकता बन गई है कि कमीशन में बात गई तो ऐसा हो जाएगा, ये एक बहुत क्लियर कॉन्सेप्ट होना चाहिए सबके जहन में कि अगर आप बदनीयत हैं, अगर आपकी मेंटालिटी विमेन के लिए डर्टी है, रॉन्ग है, तो आपको ज़रूर डरना चाहिए। But if you are true, natural, genuine partner to your working person, then I I think आपके अंदर डर आता ही नहीं है। सो, डरता वो है जो थोड़ा सा भी uh, कुछ इस तरह की बात सोचता देखता है। एक कानून जो हमारा महिलाओं के पक्ष में आया, उसमें ये था कि what is the actual law of women commission और विमेन के फेवर में।
पक्ष में
So if you stare any women for 14 seconds also, जी जी जी, तो आपको
ये वाली बात मैं आपको शेयर करना चाहूँगा। हाँ हाँ, तो हम एक डिस्कशन कर रहे थे, ये बहुत पुरानी बात है, तो उस वक्त मैं चंडीगढ़ में हुआ करता था और आप जैसी पांच क्रांतिकारी महिलाएं हमने अलग-अलग <laughs> राज्यों से बुलाई थी, तो उसने भी यही कहा कि अगर मुकेश जी आप मुझे चौदह सेकंड देख लें तो मैं आप पे केस कर सकती हूँ।
जी जी जी
तो मैंने कहा मैडम अभी तेरह ही सेकंड हुए हैं और मैं भी नीचे देख रहा हूँ मैम अब।
तेरह सेकेंड हुए हैं। <laughs> बहुत सुंदर।
जी,
लेकिन आ, ये ये जो देखने वाली बात है, this depends on your eye thought, you know. आप और मैं बात कर रहे हैं, हम एक दूसरे को देख रहे हैं ना ऑफ कोर्स, बट इसमें वो चौदह सेकंड नहीं आते हैं।
लेकिन वो देखने की आज़ादी तभी तक है जब तक आप ना कहो कि चौदह सेकंड तक।
आज आपके आपके देखने की नीयत, आपकी देखने की नीयत क्या है?
हाँ, तो वही तो सवाल है। अब मैं आपको अच्छी नीयत से देख रहा हूँ और आज मैं आपको अच्छी नीयत से देख रहा हूँ, आप कुछ नहीं कह रहे हैं।
एंड नहीं, आप जी नहीं, आपकी नीयत कैसी है वो आप
दस दिन के बाद, हाँ, दस दिन के बाद कहेंगे आप मुझे घूरते हो, गंदी नज़रों से देखते हो, तो मैं कैसे प्रूव करूँ कि मैं आपको गंदी नज़रों से नहीं देख रहा हूँ, मेरी जो नज़र है वो पाक साफ है।
आप नीयत को देख सकते हैं।
अगर आपने कह दिया कि ये गंदी नज़र से देख रहा है तो आपकी सुनी जाएगी और मैं कटघरे में खड़ा हो जाऊँगा।
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है।
हाँ
इट इज़ ट्रू कि चौदह सेकंड वाला जो है कानून वो बिल्कुल सत्य है, बट हर महिला, भगवान ने उसको सिक्स सेंस दी है। Every women has that, she should you know utilize it, उपयोग करना चाहिए।
हाँ हाँ, बहुत कम उम्र की जो बेटी है, हाँ हाँ हाँ, बहुत छोटी बच्ची बहुत बड़े आदमी की आंखों को समझ जाती है, उसके टच को समझ जाती है।
छोटी बच्ची, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं। Every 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 girl, every female has a sixth sense. She understands how the other person is looking at her. So um, हमें इस चीज़ का मिसयूज़ नहीं करना चाहिए। ना बहुत सारे केसेस हमारे पास ऐसे हैं, मुझे उम्मीद है आपका ये प्रश्न भी होगा आगे, मैं पहले ही इसको क्लियर करूं कि uh, हमारी सोच कैसी है महिला के प्रति, ये बहुत मायने रखता है। महिला अपने कानून का उपयोग करती है या दुरुपयोग, ये बहुत मायने रखता है। अगर हम महिला की हेल्प के लिए बने हैं तो I am the first person who dislikes this कि विमेन उसका मिसयूज़ करे।
बहुत सारे केसेस हमारे पास आए। पिछले वर्ष हमारे पास 2246 केसेस आए, जिनमें चार केसेस ऐसे थे जो फॉल्स थे।
अच्छा।
हमने उस महिला के खिलाफ भी कार्रवाई की।
अच्छा, वो क्या हो जाती है?
We did. अगर वो फॉल्स निकलती है बात, whatever example she is giving they are wrong, जो सबूत वो दे रही है वो गलत निकलते हैं। बहुत सारी बातों से आप क्लियर कर लेते हैं जब आप डिटेल्ड जाते हैं तो। हनी ट्रैपिंग जैसे केस आए, फॉल्स एलिगेशन जैसे केसेस आए, रॉन्ग दोस्ती के बाद एलिगेशंस आए, तो ऐसे बड़े क्लियर हुए। तो पचासों केस ऐसे थे जो जेन्युइन थे, जिनको सबूतों के आधार पर और बातों पर देखा गया। लेकिन चार केसेस हमारे पास ऐसे भी आए थे and we worked on it and we did anti working. This was not because women commission है तो आप विमेन का साथ दोगे, विमेन गलत कर रही है,
विमेन का हिसाब है, क्योंकि एक तरफ एक तरफ जो केसेस आते हैं वो आते हैं कि पत्नी जो है वो पति से पीड़ित हैं, लेकिन एक ऑर्गेनाइजेशन अब ऐसी भी बन चुकी है जिसका नाम है पत्नी पीड़ित पति।
पति पीड़ित पति पीपीपी।
तो पति भी तो पीड़ित होते हैं, उन विचारों का भी तो ध्यान आपको रखना चाहिए। कहीं पत्नी ऐसा तो नहीं है कि अपना महिला होने का लाभ उठाते हुए उस बेचारे को कटघरे में खड़ा कर दिया और ये कहा कि ये मुझे मानसिक रूप से प्रताड़ित करता है, तो वो जब आपके पास चली गई तो उसके बाद तो प्रताड़ित होने का जो कार्यक्रम है वो पति का शुरू हो गया या उसके कुलीग का शुरू हो गया।
देखिए जी बिल्कुल बिल्कुल आपकी बात ठीक है। देखिए मुकेश जी, बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं अपनी अपनी बात रखे। पता नहीं, by God's grace I am blessed with few things. मुझे ऐसे लगता है कि हमें दोनों पक्षों को आमने सामने बिठा के सुनना चाहिए। आप अपनी बात मुझे कर जाते हैं, फिर लड़की आती है वो अपनी बात कर जाती है। जब आप सामने आमने बैठे होते हैं आधी बातें डिफ्यूज़ हो जाती हैं, आधी झूठी निकलती हैं। तो मैंने पहले दिन से अपना ये एक सिस्टम बनाया हुआ था कि जो भी कंप्लेंट आएगी, I will call both the parties, they will sit in front of the camera, which is our record, we don't show it, which is for our record, and they will tell their problems. बहुत जल्दी जज कर जाते हैं what is right and wrong. बहुत से केसेस ऐसे होते हैं कंफ्यूज करते रहते हैं करते रहते हैं, लेकिन सत्य कभी हारता नहीं, ये आप जानते हैं।
ये आप ठीक बोल रहे हैं।
और at the end of the day the story comes clear. कई कई बार हम पहली बार में ही सारी बात क्लियर हो जाती है, कई बार चार छः सिटिंग्स लेते हैं, तीन तीन ऑफिशियल सिटिंग्स लेना, कन्विंसिंग करना, काउंसलिंग करना, ये आयोग का भी धर्म बनता है, फ़र्ज़ बनता है। और हम पुलिस को भी ये बात कहते हैं कि दो तीन सिटिंग्स तो हमारी ऑफिशियली कंपलसरी हैं, आप चार लीजिए, पाँच लीजिए, अगर किसी की ग्रस्त बन सकती है, किसी की बात ख़त्म हो सकती है, तो why not we give them opportunity to do it. So हम ऐसा भी करते हैं। और बहुत सी बार गलत फहमियाँ ख़त्म होती हैं।
तो जब गलत फहमी ख़त्म होती है तो केस एंड होता है।
जी। अब मैं आ रहा हूँ, ये तो हुई पुरुष और महिला वाला कि महिला ने पुरुष पर आरोप लगा दिया कि मुझे घूर के देखता है, इसकी नज़रें गंदी हैं, मानसिक रूप से प्रताड़ित करता है, या मुझे कहीं अकेले में हाथ लगा लेता है, गलत जगह छूता है।
आरोप लगाए। जी। जी।
तो ये वाले सारे आरोप जो हैं महिला लगा सकती है और ये पुरुष ने नहीं किया, ये उसको साबित करना पड़ता है।
हम्म।
उसको आरोप लगाने के लिए कुछ साबित नहीं करना पड़ेगा, करना पड़ता है।
महिला को भी साबित करना पड़ता है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। How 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 do we believe girl then?
अच्छा, मुझे लगा कि महिला कह दे तो वो फिर सत्य माना जाता है।
अगर नहीं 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 नहीं, she has to prove it, she will give us some record, कोई फोटो, कोई मैसेज, कोई व्हाट्सएप, कोई फ़ोन कॉलिंग, कोई voice calling, she has to give.
मतलब कहने भर से ये नहीं माना जाएगा कि ये जो कह रही हैं ये, हाँ हाँ हाँ,
कहने भर से हम उसकी सुनवाई ज़रूर करेंगे कि अच्छा ये आपको कहा, ओके, कब कहा, कैसे कहा, वो लड़के को बुलाएंगे, ओपोनेंट को, हम उससे भी पूछताछ करेंगे, we will give different kind.
मतलब ये नहीं माना जाएगा कि जैसे हरीश चंद्र हमेशा सत्य बोलते थे माना जाता है, वैसे जो महिला कह दे वो सच है, उसको भी प्रूव करना पड़ेगा।
आपको नहीं लगता ज़माना बदल गया?
ज़माना बदला है और इसी जो इसी जो बदले हुए ज़माने में है, जो मुझे तो ये लगता है कि जो महिला है वो सबसे बड़ी महिला की दुश्मन वही है।
सोच भी बदली है।
इसका मैं एग्जाम्पल आपको देता हूँ कैसे कि एक कानून है अपने दहेज का कानून, तो दहेज के कानून में जो बहू है उसको अधिकार है कि वो अपनी सास के खिलाफ रिपोर्ट लिखा दे, वो अपने ससुर के खिलाफ रिपोर्ट लिखा दे, वो अपने ननद के खिलाफ लिखा दे, नंदेव के खिलाफ लिखा दे, और पुलिस आती है, वो जेल में बंद।
आ, हम्म, जी, वो सारे बंद।
और असल में देखो तो लगता है कि जो बहू कह रही है कि सास मुझे पीटती है, बहू उसको फूंक भी मारे तो सास दीवार के जाके लगे।
ऐसे है कि आ, हर चीज़ का, बात का एक बेस होता है। बेसलेस बात कभी भी ज़्यादा दिन तक टिकती नहीं, जैसे झूठ नहीं टिकता है। महिला महिला की दुश्मन होती है, ये रही थी कभी ये बात सच, आज मैं नहीं मानती हूँ।
मैडम अभी भी है।
उसके लिए मैं आपको एग्जाम्पल्स भी दूंगी।
मैडम आपके भी जितने कॉम्पिटिटर होंगे ना वो महिला वर्ग के होंगे, पुरुष वाले जो हैं वो फिर फिर भी कॉम्प्रोमाइज़, उन्हें रेनू भी अच्छी लगती है तो मीनू भी अच्छी लगती है, लेकिन रेनू और मीनू की ना बनती हो। मीनू मतलब ऐसी काल्पनिक नाम है।
आप अगर मेरी बात कर रहे हैं तो आ, नहीं, अगर आप मेरी बात करें, हाँ काल्पनिक ही, अगर आप मेरी बात करें तो मेरे सबसे अधिक ओपोनेंट मेल है।
नहीं नहीं आपकी बात नहीं कर रहे हैं, हाँ दोनों काल्पनिक हैं। हाँ हम्म।
मैं एक छोटा सा उदाहरण दूंगी। जब मैं फरीदाबाद की डिप्टी मेयर थी, एक मेल ने ही मेरे खिलाफ झूठे आरोप लगाए कि अपनी काम वाली को मारती है, फलाना ढिंकाना, और उसके कहे काम मेरी काम वाली को सेट करके कुछ पैसा वैसा दे के, she was a very poor lady, उसको देकर और मेरे खिलाफ केस बनवाया कि रेणु भाटिया ने मारा, रेणु ने ये किया। And I was in jail for 14 days.
अच्छा, हाँ हाँ, लेकिन जो आपके खिलाफ जिससे आरोप लगवाए, she was female.
He was male who did that. Okay, but he used her, he used her.
हाँ, तो उस female, हाँ, उस फीमेल को यूज़ किया, एक महिला को दूसरी महिला के खिलाफ यूज़ किया।
देखिए, लेकिन एंटी कौन था?
हाँ, एंटी तो मेल था।
वो व्यक्ति आज भी है, फरीदाबाद की राजनीति में है और मैं भी वही हूँ,
हाँ हाँ, चलो उनका नाम नहीं लेते, फिर आपसे अकेले में पूछ ले।
मैं भी वही हूँ।
हाँ हाँ, समझ जाएंगे, समझने वाले समझ गए, जो ना समझे वो
नहीं, सुनने वाले समझ जाएंगे। <laughs> समझ जाएंगे ना, अनाड़ी नहीं हो सकते, वो खिलाड़ी ही होंगे जो ना समझना चाहे।
अच्छा, हाँ, वो खिलाड़ी है। जी जी हाँ।
एक और बड़ा अच्छा फॉर्मूला है, मैं हमेशा अपना उदाहरण इसलिए देती हूँ कि कोई ये ना कहे आपके साथ हो ना तब आपको मालूम पड़े, ये हम बहुत सुनते हैं। मैडम आपकी बेटी के साथ होगा ना तब आपको एहसास होगा, ये हम बहुत सुनते हैं। कोई केस आता है वो सबसे पहला व्यंग यही करते हैं।
इसी केस को, इसी केस को, क्योंकि अभी मैं बहुत ना समझता हूँ, ये जो महिला थी जो आपके काम वाली थी, इसकी जगह, महिला की जगह अगर काम वाला होता फिर वो आरोप लगाता तो फिर शायद आपको चौदह दिन तक जेल में नहीं रहना पड़ता।
तो उसकी फैमिली थी ना पूरी, महिला का पति था, बेटी थी, बेटा था।
अगर वो महि हाँ, महिला महिला का पति अगर आरोप लगाता ना कि मुझे रेणु पीटती है, तो शायद उस पर विश्वास नहीं करते, लेकिन उस हाँ। महिला जो आपकी कर्मचारी थी उसने आरोप लगाया तो रेणु जैसी शक्तिशाली व्यक्ति को भी जाना पड़ा।
ये ये बड़ा अपने टाइम का बड़ा फेमस केस रहा और बहुत से लोगों ने मुझे उस समय कहना शुरू कर दिया कि, और मेरे को लगता है मेरी राजनीति उसके बाद चमकी, because I was pure, true and that lady gave बयान इन कोर्ट कि ऐसा कुछ नहीं था, वो मुझे कहा गया, सत्तर हज़ार रुपया दिया गया, ये ये what ever.
हाँ हाँ,
सो अगर आप गलत नहीं हैं, वो चाहे मैं थी उस केस में, चाहे आज कोई और औरत होती है, if you are not wrong and you prove it, you will always win, you will never be threatened.
आप एकदम सही कह रहे हैं, मैं इससे बिल्कुल इत्तेफाक रखता हूँ, लेकिन आपने इसे खुद बताया उसके आरोप पर, झूठे आरोप पे। वैसे तो आरोप अपने आप में ही झूठा लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये आप कश्मीर से आई हैं, आप समझते हैं कि आरोप या इल्ज़ाम तो अपने आप में ही झूठा ही होता है, उसके आगे झूठा शब्द लिखने की ज़रूरत नहीं है। उस आरोप के चलते रेणु भाटिया को चौदह दिन तक जेल में रहना पड़ा, जो झूठा था। वैसा ही आरोप जब कोई बहू लगा देती है, कोई भाभी लगा देती है ननद के ऊपर, या कोई पत्नी लगा देती है पति के ऊपर, तो कि मुझे पीड़ित किया जा रहा है, मानसिक प्रताड़ना दी जा रही है, मुझे टॉर्चर किया जा रहा है, मुझे दहेज मांगा जा रहा है, तो वो तो अंदर हैं, वो सच जब तक सामने आएगा तब तक वो बेचारे अंदर रहेंगे। तो इससे बचने के उपाय भी तो होने चाहिए ना मैडम।
मुकेश जी, जी जी, मेरा बड़ा सौभाग्य रहा कि मैंने ऐसे ऐसे बैड एक्सपीरियंसेस से बहुत कुछ सीखा, किताबी दुनिया से आगे चल के सीखा।
हाँ, हम्म,
When I was in that jail, Rohtak jail, मेरे रूम में ही उस समय जेलों की व्यवस्था बड़ी गंदी होती थी, in a very bad shape we were there. पर जब दो दिन निकल गए तो लगा कि अब तो जब तक ज़मानत नहीं हुई रहना ही है।
यहीं पे रहना, हाँ।
तो I spoke to so many women over there. तो एक महिला थी बहुत बुजुर्ग, she was around seventy, और उसकी दो बेटियां थी आठवीं दसवीं की। जब उनसे वार्तालाप हुआ तो पता लगा इनकी बहू ने इनको जेल भेजा है, इनका बेटा और पति भी दूसरे उसमें, उस बुजुर्ग महिला का बेटा और पति भी दूसरे विंग में, पुरुषों के विंग में बंद हैं। तो ये पूरा परिवार बहू ने बंद कराया क्योंकि उन्होंने इस पर आरोप लगाया और खुद को आत्महत्या कर दी।
बस यही तो, यही तो कह रहा था मैं।
ये मैंने उधर से बहुत कुछ सीखा।
हाँ हाँ,
आज वो मुझे बहुत काम आता है। जब मैं कोई फैसला करती हूँ और इस तरह का आरोप आता है, I recollect that time and their बातें जो उन्होंने मुझे बताई थी, तो मैं उस हिसाब से भी सोचकर और क्वेश्चनेयर और बातचीत करती हूँ। धाराओं के हिसाब से आ, उनकी बातचीत का क्या, उसका बहू का इल्ज़ाम क्या था, किस वजह से ये सारा हुआ, पोस्टमार्टम रिपोर्ट क्या आई, वॉज it killed और वॉज it आत्महत्या, मैंने जहर खा लिया, मैंने क्या लिखा उसमें, तो बहुत सारी चीज़ें मुझे बड़ा बहुत कुछ सिखा गई। तो मुझे कई बार ये बेनिफिट भी देती हैं बातें।
दोनों चीज़ों का बेनिफिट मिल रहा है आपको, बेनज़ीर भुट्टो वाली फिल्म का भी और जो आप पे आरोप लगकर आप जेल गए उस चीज़ का भी।
यस, उसका बहुत एक्सपीरियंस मुझे मिला,
इसीलिए कहते हैं कि माता रानी जो करती है, भगवान जो करते हैं, अच्छा ही करते
बहुत अच्छा करती है। एक और बहुत ज़रूरी बात आपको बताना चाहूँगी, which is a message for girls also, women also. आज की आजकल बर्दाश्त बड़ी कम है, नई लड़कियाँ, ये बहुत ज़रूरी बात है मेरा कहना भी, और आप आप इसे दिखाएं ताकि लड़कियाँ सुने कि नई लड़कियां हैं, पढ़ जाती हैं, M Phil, P H D, doctorate, ये वो कर लिया, now we are very independent, we are a strong woman, we are empowered woman, तो घर गृहस्थी को zero. No, if you want to live, हम ये नहीं कहते शादी कंपलसरी है, no, don't do it. If you want to do it you do it, if you don't want to do it don't do it, but you don't deny for natural things in the life. शादी हुई है तो बाकी सारी चीज़ें भी गृहस्थ में चलेंगी। सो, अगर आपको, if you are a masters in H R, if you are masters in फला फला subject, you should have a mental masters in administration. If you are masters in administration for your office and you're not masters in administration in your life, doesn't make any sense.
हैं। And you should as a female, ये भी ज़रूरी है कि you should master in home science also, क्योंकि, क्योंकि हमारी जो, हमारा जो हिंदुस्तान है वो पुरुष प्रधान देश रहा है, और अभी भी ये वाली जो चीज़ है, ये आप जितना मर्जी कहें, एक जो मेल ईगो है उसमें ये दिखती है कि घर वाली मैनेजमेंट तो मैडम ही करेगी, चाहे वो दस घंटे ड्यूटी करके आई हो, मेहमान आ गए तो हाँ हाँ।
एक ही बात है, आप देखिए, नहीं, मैनेजमेंट का मतलब दबना नहीं है कि ड्यूटी करके आई है अब रोटी भी उसी ने पकानी है, ये भी उसने करना है, वो भी उसने करना है, कपड़ा भी उसने धोना है। No, management means you you should have that nature that you manage with your mother in law, with your father in law, with your children, with your husband. आप कपड़े धो रही हैं, वो कपड़े डाल रहा है, आप खाना बना रही हैं, वो सर्व कर रहा है। This is management, this is what we say, this is combined management. Management doesn't mean कि आप दस घंटे नौकरी करके आई हैं, आपके यहाँ ऑफिस का, आपके चैनल का स्टाफ, लड़कियाँ सारी घर जाएंगी, फिर वो आटे गूंदेंगी, रोटियाँ बनाएंगी। नो, कभी उसने बना दी, कभी उसने बना दी। This is the management. But ये कैसे बनेगी? जब आप आपस में तालमेल रखेंगे और उस मैनेजमेंट को फॉलो करेंगे। मैनेजमेंट डजेंट मीन दबना।
ऐसा ऐसा जो पति ऐसा जो पति होता है उसको लोग छेड़ देते हैं, कहते तुम जोरू के गुलाम हो।
हम है ना यहाँ। हाँ, तो फिर कौन कहता है?
<laughs> हाँ हाँ हाँ।
दोस्त कहते हैं। कभी किसी लड़की ने नहीं कहा होगा, देखिए अब आदमी आदमी वाली बात आ गई है।
लड़ हाँ हाँ लड़कियां बोल देती हैं ये अपने पति को बहुत तंग करती है, उससे पोछा मरवाती है, बर्तन धुलवाती है।
नहीं, वो पोछा मारता है तो झाड़ू भी तो लगाती है, तो झाड़ू मैं लगाऊंगी, पोछा तू लगा।
<laughs> अच्छा ठीक। हाँ
This is management.
हाँ अब हम महिला आयोग जो है उसके पास शक्तियाँ क्या हैं? क्या जैसे आपके पास कोई शिकायत लेके गया तो रेणु भाटिया बैठी जज के तौर पर और उसने फैसला सुना दिया कि हाँ ये दोषी है या ये जो शिकायत करता है ये दोषी है, तो आ, क्या वहीं पर फैसला हो जाता है जज की तरह और उसको जेल भेज दिया जाता है?
जी जी जी, बहुत बहुत बार हम एफआईआर दर्ज करा देते हैं, बहुत बार हम धाराएं लगा देते हैं, बहुत बार हम ओपिनियन के लिए पुलिस के पास भेज देते हैं, सब टेस्ट करने के लिए भेज देते हैं।
वो भेजने वाली बात हुई। आपके पास अपनी क्या शक्ति है?
ये ये पावर्स ही हैं, ये पावर्स ही हैं।
हाँ,
जैसे मान लीजिए हमें किसी ने बताया इस जगह पर ये हुआ है, तो हम पुलिस को डायरेक्शंस देते हैं कि आप जाइए, हमें पूरी इंक्वायरी करके ये रिपोर्ट हमें दीजिए।
लेकिन वो जो रिपोर्ट्स हैं वो पड़ी रहती हैं। अभी दो तीन केस मैं आपके याद दिलवा देता हूँ। अभी ये जींद वाला केस हुआ था haryana में, कैथल वाला केस हुआ था जिस, जिसका हम जिक्र कर रहे थे।
जी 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 जी।
आप सिफारिश कर देती हैं, उसके बाद जो फाइल है वो कहीं ना कहीं दबा ली जाती है, दब जाती है।
नहीं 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 नहीं, I think मैंने मैंने अपने दो साल के टेन्योर में एज अ चेयरपर्सन ऐसा नहीं किया है और तीन साल के एज अ मेंबर टेन्योर में भी ऐसा नहीं किया। I I want to talk about myself. और uh, जींद वाले केस की जो आप बात कर रहे हैं, हमारे पास लगभग 400 बेटियों की शिकायत थी। 15 बेटियों ने नाम लिखकर हमें शिकायत की। We worked on it. 12 अक्टूबर को हमारे पास शिकायत आई थी, सितंबर या अक्टूबर, I don't remember the month right now. हमने अगर वो 12 अक्टूबर को आई है तो हमने 14 अक्टूबर को ही उसको पढ़ के उसके ऊपर वर्किंग करके पुलिस को भेज दिया। I remember Sumit Kumar SP Jind था, uh, उसको हमने लेटर भेजा और वर्किंग नहीं हुई ट्वेंटी डेज़ तक। ट्वेंटी डेज़ के बाद हमारे पास दोबारा बेटियों का फ़ोन आता है, हमारे व्हाट्सएप कॉलिंग आती है, रिटर्न में आता है कि हमने आपको ये शिकायत दी थी, पुलिस कुछ नहीं कर रहा और हमारा प्रिंसिपल आज भी हमें तंग कर रहा है।
हमने तुरंत एसपी को, I spoke to him myself, Sumit Kumar, and I said 20 days से आपको हमने ये भेजा हुआ है, you didn't work on it, and if you don't work on it in 24 hours we are going to be anti. In 24 hours उस प्रिंसिपल के खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई। देन हमें फ़ोन आया कि एफआईआर दर्ज कर दी। हमने कहा within 24 hours he should be arrested, but somehow police ने थोड़ा डिले किया, वो व्यक्ति भाग गया। हमने अपनी टीम, जो भी हमारी पर्सनल खुफिया, हम जिस तरह से भी काम कर सकते हैं, वो हमने लगाई।
अच्छा, हाँ हाँ। तो कभी-कभी लेडी जेम्स बॉन्ड की भूमिका में भी आना पड़ता है।
Yes yes yes, we should work like that.
हाँ हाँ।
और हमने उस व्यक्ति को मथुरा से उसको ट्रेस आउट कराया and we told Amit Bhatia, SHO था उस केस का, हमने कहा तुरंत इसे पकड़ कर आप लाइए, ये मथुरा में है इस समय। उनके बेटा और दामाद और ये सब आ गए। And one threat I gave them which was really official कि आपकी बेटी की शादी होने वाली है 4 दिन में, अगर आपका फादर हमारे पास नहीं अरेस्ट होने आता, मैं इन सब बेटियों को तुम्हारी बहन की बारात में ले जाऊंगी। अब डिसाइड तुम करो कि फादर को what ever it is, वो भी तो बेटियां थी, तो वो भी बेटी है।
ये ये तो emotional ब्लैकमेल हुआ। अच्छा, हाँ हाँ।
सो what ever happened,
तो ये मतलब पर्सनल लेवल पे तो ठीक है, लेकिन जैसे मैं कानूनी तौर पे जानना चाहता हूँ कि जो आपके पास अधिकार हैं वो रिकमेंड करने के हैं।
जी
तो मेरा जो सवाल पूछने का नज़रिया था, क्या आपको लगता है कि कुछ पावर्स जो हैं वो आपको महिला आयोग में जब अध्यक्ष बनाया जाता है तो आपके कलम के सहारे वो चलती हों?
से जी जी जी
क्योंकि अभी आपने रिकमेंड किया, फिर उस पर दबाव बनाया, फिर आपको लेडी जेम्स बॉन्ड बनना पड़ा, उसको इमोशनल धमकी देनी पड़ी, फिर जाके वो काम हुआ। हम कह रहे हैं कि मतलब ऐसा मतलब कमीशन के पास अधिकार होना चाहिए कि कुछ मामलों पर वो अपने आप फैसला ले सके।
काम करें। देखिए, ये अधिकार ही था कि हमने उनको इमीडिएट कहा, नहीं तो जो ढिलाई बरती जा रही थी वो बच्चियां प्रताड़ित हो रही थी, तो हमने उनको इमीडिएट ऑर्डर्स दिए और उन्होंने अरेस्ट किया। फिर आज वो व्यक्ति जेल में है, वो प्रिंसिपल।
अब मुझे उन महिलाओं के बारे में बताइए जिनका बोल रहे थे कि आपके पास बाईस सौ छियालीस, जिसमें से चार शिकायतें ऐसी थी जो झूठी थी, तो वो झूठी कैसे साबित हुई और जो झूठी शिकायत करता थी महिला या लड़की, उनके ऊपर आपने क्या कार्रवाई की?
2246। देखिए, मैं, we are not allowed and we should not reopen anybody's name and case also.
हाँ, नहीं, किसी का नाम मत, किसी का नाम नहीं, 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 कि, किसी का नाम मत लीजिए।
Case भी पता लग जाता है, but I will give you examples कैसे झूठी बातें साबित होती है।
हाँ हाँ।
There was one lady in uh, one of the districts in Haryana who was doing um, You know tracking men अलग अलग। आज इस पुरुष से मित्रता हुई, घूमे फिरे, मांग सिंदूर भरा, हरिद्वार घूमा, फोटोज़ अपलोड, इंस्टा फलाना डिंका, एंड थोड़े टाइम बाद उसको ग्यारह लाख रुपए चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, मैं बोलूँगी ऐसा ऐसा। Same women when he was threatened, वो देता रहा जितना भी उसने तब तक दिया। सेम टाइम में दूसरी व्यक्ति से वो मित्रता में आती है and she is doing that. Same time में तीसरे से आती है, she is done all this and she did with her husband also,
मतलब उसने एक शादी का झांसा देकर सबको फंसाया।
कि देकर सबको। सो, हाँ, हुआ क्या कि लास्ट में जो पुरुष था, he was from Haryana, these three पुरुषों वर फ्रॉम यूपी, इधर उधर, नोएडा also one one of them.
जैसे हाँ हाँ।
तो जो एक haryana से था, somehow he knew me personally before chairperson, as a BJP person he knew me. So वो मेरे पास अपने लोगों को लेकर आए कि ऐसे ऐसे हमारे साथ हुआ है एंड ये ये थ्रेट भी आ रहा है और ये बात है। तो मैंने कहा सबूत लाओ कि that women is doing that. I can not tell anything to a women unless I have a proper thing against her.
हाँ हाँ।
उन्होंने कहा आप हमें एक हफ्ते का टाइम दो, हम आपको सबूत देते हैं। तो उन्होंने मुझे ये सारे लोग ढूंढ के दिए, उनके साथ खिंची हुई फ़ोटोज़, चैट, ये सारा वो लोग ला के दिए। And then I call that women, she was in Gurugram those days. I call the S H O same area and that girl कि मेरे पास लाया जाए, हम इससे प्रश्नोत्तरी करेंगे। जब हमने क्वेश्चनर किए, she had no answers and she had डामाडोल आंसर्स। तुम्हारा बेटा कितना बड़ा है? uh, शायद बारह साल का है। शायद? How can a mother से मेरा बेटा शायद बारह साल का है, शायद चौदह साल का है? मदर, मदर को तो अपने बेटे के पत्री याद होती है,
हम्म। हाँ वो भी हाँ हाँ वो भी 2023 या 24 में। हाँ हाँ।
है ना। सो then अच्छा तेरा पति कहाँ रहता है? आ, पता नहीं आजकल बनारस में है। अच्छा सास का नाम बताओ, उसका ना।
हाँ, अब हाँ, क्योंकि उसको ये पता नहीं होगा ना कौन से पति के बारे में पूछ रही है मैडम। हाँ हाँ हाँ।
सो, ये क्वेश्चंस जब हमने किए तो she flickered in her words and then I told the S H O ये वो कर रही है, शक के दायरे में है, प्लीज़ ये ये चीज़ें आप इंक्वायर करके हमें तीन दिन में रिपोर्ट दो।
शक के दायरे में, हाँ।
When the report came, everything came out कि ये उसको भी शादी का वो करके। I said तुम रमेश को जानती हो? कौन रमेश? मैडम कौन रमेश? मैंने तो नाम भी पहली बार सुना। She tried to do this.
अच्छा, हाँ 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 हाँ।
So I ये रमेश, अच्छा ये, हाँ ये तो मेरा फ्रेंड था।
हाँ हाँ।
फ्रेंड था या पति बनाया था? मांग सिंदूर, हरिद्वार में हगी हगी पाके नहाना धोना ये सब करना, what is this?
हाँ हाँ।
मैडम वो ऐसा था,
हाँ
she accepted. We have records, we have camera, we have audios. So okay, तो अच्छा मतलब पति के साथ था और फिर इसके साथ था, और तो कहीं ना, कुछ तो नहीं ना, नहीं तो हम हेल्प करेंगे। नहीं मैडम और कभी नहीं, मेरे से गलती हो गई, वो मैंने अपने बच्चे की खातिर किया, बिकॉज वो अब उसको भी एक फादर का साया चाहिए, ये ये ये। अच्छा अच्छा, जतिन को तो नहीं जानती ना?
ना।
कौन जतिन?
हाँ।
मैडम नहीं कोई जतिन नहीं, वो जिसके साथ बाइक पे बैठ के वहाँ से वहाँ तक गई थी। आ, ध्यान नहीं आ रहा मैडम, किसकी बात कर रहे हो, मेरे तो ऐसा कभी मैं बाइक पे नहीं बैठी। अच्छा ये रहा।
हाँ।
सो ऐसे we caught her in three different cases and she was there. तो सारी बातें हमने साफ दी और एस एच ओ को बोला now file a case against her कि ये इतने सारे लोगों को गलत उसमें, तो मिसयूज़ ऑफ लॉ था। फिर एक सौ बयासी हमने बनवाया, which is the same case what we do it for men.
जी, इसी से मिलते जुलते जो आरोप लगते हैं आजकल अखबारों में आप पढ़ते होंगे, आजकल सोशल मीडिया पे, कि शादी का झांसा देकर फलां व्यक्ति इस मासूम औरत से या इस मासूम लड़की से दस साल तक बलात्कार करता रहा। क्या ये पॉसि ये क्या ये पॉसिबल है कि एक व्यक, एक व्यक्ति किसी लेडी से दस साल तक बलात्कार करता रहे?
आपने मेरा वो मुकेश जी, आपने मेरा वो नहीं सुना? जी,
क्योंकि बलात्कार तो मुझे एक ही बार लगता है कि हो सकता है।
आपने मेरा वो वाला वीडियो नहीं देखा? उसमें तो दस बारह लाख पंद्रह लाख लाइक्स आए हैं। एक केथल का एक वीडियो वायरल हुआ है मेरा।
नहीं, मैंने हाँ,
केथल कॉलेज में मैं एक टॉक देने गई थी। आ, मेरा बड़ा पैशनेट सब्जेक्ट है कॉलेजेस और स्कूल्स। अब मैंने स्कूल्स भी स्टार्ट कर दिया आठवीं से बारहवीं तक, बिकॉज बेसिक नीड उन गर्ल्स को है कि how to handle your life, school to college, college to working, working to marriage. So uh, उसमें मैंने एक बात जब बोली तो मेरे मुंह से एक कोई ऐसा शब्द निकल गया, एग्जाम्पल देते देते, अरे भाई तुम ओयो में गई थी, वहाँ फलां चीज़ तो नहीं करती हो ना। तो मेरे पीछे लोग पड़ गए, अरे इसने ऐसा नाम क्यों लिया, ये क्यों बोला। Then I asked so many people कि मैंने ये बोला था क्या ये गलत था? कहते नहीं मैडम था तो ठीक, लेकिन टीवी पे नहीं बोलना चाहिए था।
लेकिन आपको बोलना नहीं चाहिए था। हाँ हाँ हाँ
अच्छा टीवी पे नहीं बोलना चाहिए था, करना चाहिए था।
हाँ हाँ हाँ।
सो, मैं थोड़ा एंटी हूँ इस बातों के। जो चीज़ हमें बेटियों को बेटों को सिखानी है तो वो बोलनी है।
एक केस मैडम शिमला में आया था। एक बुज़ुर्ग वहाँ के बिजनेसमैन थे, तो चरित्र से हम उनको नहीं कहेंगे कि ठीक थे, तो वो लड़कियों को बुलाते थे, उनसे संबंध बनाते थे, उनको पैसे देते होंगे। और उस वक्त नया नया ये कैमरा चला था, तो फ़ोटोज़ खींचते थे, वीडियो भी बनाते थे, तब वो लड्डू वाला कैमरा होता था।
फोटोज़ लेते थे,
तो एक बार उनका जो कंप्यूटर था वो ख़राब हो गया, वो ठीक होने के लिए किसी मैकेनिक के पास गया।
मैकेनिक पे गया। ओ
अब मैकेनिक से जो था वो मसला वो पूरे शिमला में फैल गया।
हम्म।
फिर वो जो लड़की थी जिसका वीडियो था उसने केस कर दिया कि ये तो मुझे शराब दे के नशा करवा के इन्होंने मेरे साथ ये कुकर्म किया। लेकिन जब वो वीडियो जज देख रहे थे तो वो जज भी आप की तरह प्रेजेंस ऑफ माइंड थी, कहते फिर आप बताइए ना आपको कितनी बार नशा करवाया इन्होंने, <laughs> क्योंकि कई सारे वीडियोज़ हैं आपके। तो ये जो आरोप लगाते हैं, लिव इन में रह लेते हैं बरसों बरसों तक, हाँ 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 ठीक है, आप की जो पत्नी है वो आप पे आरोप लगा देती है कि मेरे साथ बलात्कार किया, आप ये एक बहुत बड़े खिलाड़ी हैं, उन पर उनकी पत्नी ने लगा दिया।
बहुत बहुत फेवरेट सब्जेक्ट आपने मेरा टच किया है।
तो इससे वो बेचारा जो पुरुष है वो बचे कैसे कि 10 साल तक जब लिव इन में रह रहे थे आप, फ्लैट का किराया मैं दे रहा था, खाना मैं खिला रहा था, सुबह ऑफिस छोड़ने जाता था, शाम को लाने जाता था, मेरा बब्बू बना रखा था आपने, अब मैं 10 साल से बलात्कार कर रहा हूँ। या एक पत्नी कहे कि आप मेरे साथ बलात्कार हो गया रात को और उसको आप अंदर करवा दें, तो ये कहाँ का इंसाफ है
अ, मुकेश जी, मेरा बड़ा फेवरेट सब्जेक्ट है। एक कानून पास हुआ, लिव इन रिलेशनशिप लीगल है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर लीगल है, नो नो प्रॉब्लम, आपकी पर्सनल लाइफ है, आप कैसे उसको जीना चाहे जिए। लेकिन थोड़ा सा मुझे कभी-कभी लगता है, मेरे पास जो 2246 केसेस आए उनमें से 60% केसेस ये थे लिव इन वाले।
जो ये मैं बता रहा हूँ। हाँ हाँ।
अब हम किसी को लिव इन में नहीं रोकना चाहते, but I don't prefer, I am saying I, I am not saying women commission, मैं पर्सनली भी इस बात के खिलाफ हूँ और पर्सनल इसलिए मेरी बात मानी जानी चाहिए क्योंकि मैंने as a women commission chairperson practical देखा है। तो मैंने ये एहसास किया कि आप लाइफ में जो पर्सनल प्रैक्टिकल देखते हो उसका कहीं ना कहीं यूज़ हो सकता है। तो मैंने क्या देखा कि गर्ल्स लिव इन में अपने बेनिफिट के लिए एज वाइज आते हैं। पुरुषों को क्या चाहिए था? उनको लगा कि लिव इन ऑथेंटिक है, चलिए जी कॉलेज की गर्ल, ऑफिस की girl, whatever. But then I tell girls when you come to us और गो टू पुलिस कि मेरे साथ लिव इन में ये कर दिया, एक ही रटी रटाई बात, मेरे को शादी का झांसा दिया, मुझे आ, ओयो ले गए, मुझे वहाँ कोल्ड ड्रिंक में कुछ मिला दिया और फिर मेरे साथ ये हुआ। तो
और वो कोल्ड ड्रिंक 10 साल में कम से कम 150 बार पी पी भी लिया।
पचास बार भी होती है। तो मैं गर्ल्स को ये समझाती हूँ, इसीलिए मैंने कॉलेजेस का कॉन्सेप्ट उठाया हुआ है and I have promised myself कि I will go to at least fifty colleges, जिसमें मैंने सत्रह कवर कर लिए हैं haryana के।
कि गर्ल्स को मैं बताऊं कि ये केस आया हमारे पास, तुम तो नहीं हो कहीं इसमें से कोई, अगर हो फंसी हो तो हमारे पास आओ, हम कोशिश करें तुम्हें बचाने की, नहीं तो फंसती जाओगी, फंसती जाओगी, फंसती जाओगी। And then you will say men are that, और मेन will say girls ऐसी थी। We don't want a bad name for girls, neither for boys. So socially हम पुरुष महिला बराबर हैं। जब हम सारे अधिकार बराबर मांग रहे हैं, जब हम स्टेटस बराबर करना चाहते हैं, जब हम आईक्यू बराबर करना चाहते हैं, तो फ़र्ज़ क्यों नहीं बराबर कर रहे?
हाँ, क्योंकि एज अ फीमेल आप कह रहे हो कि मैं बराबर हूँ। अब मैं आपकी ड्यूटी लगाऊं सुबह छः बजे, एंकर हो आप, लगानी पड़ेगी, तो फिर आपको ठंड लगती है, हाँ।
तो तो मुझे जल्दी बुलाया,
जल्दी बुला लिया, सुबह अंधेरा होता है, रात को ग्यारह बजे बुलाऊं तो फिर मैं आपको मानसिक तौर पे प्रताड़ित कर रहा हूँ।
बच्चा रोता है।
तो ये चैनल कैसे चलाऊं मैं, क्योंकि आप तो महिला हो, मैं कहूँगा सुबह आओ, रेणु सुबह आना पड़ेगा, तो नहीं नहीं सुबह तो मैं नहीं आ पाऊँगी, चलो शाम वाली कर लो, शाम को फिर ग्यारह बजे, ग्यारह बजे तो बहुत लेट हो जाती है, मेरे तो सास है ससुर है।
ओके, मैं इसका उत्तर आपको पता है क्या दूंगी मुकेश जी, जिसका भी एग्जाम्पल ये है और सब सुनने वालों के लिए, गर्ल्स के लिए है जो वर्किंग है। हम अधिकार मांगते हैं, हमें फ़र्ज़ याद रखना होगा। ये प्रैक्टिकल वर्ड
अधिकार पुरुष के बराबर चाहिए तो काम भी पुरुष के बराबर करना पड़ा है।
बराबर करना होगा। और ये प्रैक्टिकल बात ऑफिस में, घर पे, परिवार में, रिश्तेदारी में सब जगह लागू होती है। सेम थिंग ये आपको लागू करनी होगी फिर सब जगह। अब मैं उन गर्ल्स को कहती हूँ जो जॉब वाली हैं, मैं एक कमीशन में हूँ, मैं मीडिया भी कर चुकी हूँ, मैं पॉलिटिकल भी हूँ, मैं अब कमीशन की चेयरपर्सन हेड हूँ। अगर किसी लड़की को उसका पति रात को 12 बजे मारता है, शराब पी के आता है, या उसकी सास मार रही है, उसको मारने वाली है, उसको किल करने वाली है, मुझे बड़ा थ्रेट है, मुझे डर है, मुझे कि आज मुझे मार देंगे, और वो मुझे कॉल करती है, क्या मैं बोलूँ ना ना 12 बजे नहीं आऊँगी, मेरा पति नहीं छोड़ता, वो कहता है कि वुमेन कमीशन किया है तो क्या हुआ, 12 बजे नहीं जाना।
हाँ हाँ हाँ, वीमेन कमीशन का है तो दस से पाँच रहो। हाँ हाँ
अगर मैं ऐसे कहूँगी तो उस लड़की के साथ अनहोनी हो जाएगी ना।
यस। और आप पुलिस में हो तो क्या आप आप हाँ आप पुलिस में हो, थाने में थाने में आप काम करती हो, तो अगर कोई महिला कंप्लेन, हाँ कोई, हाँ तो जाती है ना महिला, जाती है महिला, टाइम टाइम देखते हो, हाँ
तो किसी में भी हो, किसी में भी हो। अरे आप मुकेश जी, मेरे साथ पुलिस की टीम रहती है ना, मेरे साथ भी रहती है, तो वो वो मैं देख लेती हूँ कि मेरे को अगर 11 बज गए, क्या मुझे इस पुलिस की टीम को अभी छोड़ना चाहिए, भेजना चाहिए, या हम सबकी ड्यूटी है?
ड्यूटी है ना, ड्यूटी मतलब कर्तव्य।
हाँ, क्योंकि हम पे बराबर ले रहे हैं, हम रैंक बराबर ले रहे हैं, हम अधिकार बराबर मांग रहे हैं, तैंतीस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत हम रो रहे हैं, तो हमें काम बराबर।
हाँ हाँ। तो जो आपके साथ महिला पुरुष, हाँ महिला पुरुष जाती हैं, haryana की होती होंगी साथ में, तो कोई ऐसे तो नहीं बोलती मैडम मन तो जान दो मेरे तो बालक रोते होंगे,
नहीं, बहुत बहुत सारों को प्रॉब्लम होती है तो हम मैनेज करते हैं ना उनके साथ।
हाँ,
ठीक है, तुम आज जाओ, कल तुम सुबह से आ जाना। आज अगर तुम्हारा बेटा बुखार है, बीमार है, कोई प्रॉब्लम है, let us manage.
वो ये जिद कर सकती है कि नहीं मैडम मैं तो आज नहीं, मैं तो अगले चार महीने तक नहीं आ सकते।
मैंने इसीलिए आपको अभी बोला था कि कोई फॉर्मूला जो जिम्मेदारी का है, it applies on work, school, office, परिवार, ससुराल, मायका, everywhere. It is the same formula where you have to work. This is called management. This is called MBA in administration. I believe in this MBA, not administration की MBA तो बॉस का ये कर दिया वो कर दिया। I you doing it ना, सर आ रहे हैं, मुकेश सर आने वाले हैं, अरे ये तैयार रखो, वो नोट्स बना के रखो, पॉइंट्स बना के रखो, पॉइंटर्स दे दो, तैयार कर निकाला कि नहीं?
That is master of business administration.
Yes,
और ये वाला जो बिजनेस है इसका मतलब व्यापार नहीं है।
master of life administration, I believe that.
हाँ हाँ, और वो भी जो बिजनेस है वो काम है, वो व्यापार वाला बिजनेस नहीं है कि जो आपका बिजनेस है, जो आपको काम है, उसको किस तरीके से आपने एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू लेना है, है ना।
लेना है, एडमिनिस्ट्रेट करना है।
तो ये वाली जो चीज़ें हैं ये कई बार गतिरोध पैदा करती हैं पुरुष में, महिलाओं में, और जैसा मैंने बताया कि इसका कई बार फ़ायदा उठाने की कोशिश की जाती है।
uh, मैंने खुद पे अप्लाई किया है, तो मेरी लाइफ का एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल ये है प्रैक्टिकल कि आप अगर अपने आप को मैनेज कर लेते हैं, if you are a good manager for your life, there is no difficult way anywhere, there is no threat anywhere, there is no competition anywhere, you are the best. So अपने आप को मैनेज करना सीखिए।
पुरुष की जो मेंटेलिटी रही है, वो गाना आपने सुना होगा कि तुम अगर मुझको ना चाहो तो कोई बात नहीं, पर तुम किसी गैर को चाहोगी तो मुश्किल होगी।
क्यों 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 पुरुष के सींग लगे हैं क्या?
यही, हाँ, क्यों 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 है ये?
नहीं, क्यों पुरुष के सींग लगे हैं?
हाँ, तो ऐसी स्थिति में क्या?
नहीं, मुझे ये बताइए, किसी की पत्नी मर जाती है तो पुरुष अकेला हो गया, ओ my God कैसे करेगा, बच्चे कैसे पालेगा। किसी का पति मर जाता है, वो बच्चे नहीं पालती है, वो सब नहीं करती है।
हाँ हाँ, अब यही वाइस वर्सा हो तो, वाइस वर्सा हो दोनों को,
No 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 no, क्यों नहीं? दो, दोनों को। This is called management of life.
Hmm,
You get a degree from Oxford, oh my master's में डिग्री आ गई, and you don't know how to manage your personal life, I don't think so there's any use.
मतलब दोनों साइड बराबरी का हक होना चाहिए, होता है।
होता है, होता है, अधिकार है हमारा, अधिकार है, और हमारा बराबर नहीं, हम तो बहुत आगे हैं, महिलाएं हर चीज में बहुत आगे हैं।
हाँ हाँ, जो चीटिंग वाली बात मैं इस गाने के मार्फत से जानना चाहता हूँ, बॉयज़ भी करते हैं, गर्ल्स भी करते हैं, तो दोनों का जो है वो अधिकार सेम है या महिलाओं के पास ज़्यादा है?
नहीं, बॉयज भी चीटिंग करते हैं, हाँ बहुत ज्यादा करते हैं। देखिए, मैंने आपको बताया 2246 केस आए, उनमें से 60 परसेंट केस इस तरह के थे जिनमें से चार केस केवल ऐसे थे जो लड़की चीट कर रही थी, बाकी तो लड़कों ने ही किया ना।
हम्म हम्म। अच्छा हाँ, तो ये ऐसा तो नहीं कि आप महिला हैं तो महिलाओं का ज़्यादा पक्ष लेती है।
हाँ। नहीं, कभी नहीं, क्योंकि जितना टेंशन में महिला रहती है उतना ही पुरुष भी रहता है।
हाँ हाँ।
और हमें इस बात को समझना होगा कि कानून का दायरा जो है दोनों के लिए बराबर है। जज भी विमेन हो सकती है, जज भी मेल हो सकता है, इस चीज़ को भी हमें देखना है। वो सामने वाला तुम्हारी जजमेंट को कैसे ले रहा है, कितना समझ पाया है, क्या तुमने पेश किया है सबूत और अधिकार के तौर पे, ये देखना बहुत ज़रूरी होगा। हम दोनों कलीग्स रहे हैं, वर्षों से रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आज मैं आपको शायद पाँच, चार पाँच साल बाद मिली हूँ, राइट?
बिल्कुल।
मैं आपको मिली और मुझे बड़ा अच्छा, अरे मुकेश जी आप यहाँ पे हो, वाह कितना अच्छा लगा।
हाँ।
अब मेरा हग आप एक साथी वाला लेते हैं ये ओए होए ये वाला लेते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है।
हाँ। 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 अरे हाँ हाँ हाँ। हाँ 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 तो यही है, मैंने ये वाला मैंने मैंने मान ली हाँ हाँ मैं बिल्कुल हाँ हाँ हाँ।
मैंने तो आपको एक my God मुकेश जी आप यहाँ पे हो, पाँच साल बाद आपको मिली हो, ये वाला लिया। आप कैसा वाला ले, अब आप चार दोस्त, अरे रेणु भाटिया आई थी मुझे हग कर गई, ये आपके ऊपर है।
अरे रेणु आए थे जफ्फे डाल के हाँ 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 तो वैसे ही जैसे मैंने ये वाला जो शेयर कहा, मैंने कहा कि प्रोग्राम का आगाज़ अच्छा हुआ था, अंजाम भी अच्छा हो, लेकिन आप कहो कि हाँ आपने आप आपने ये कहना शुरू कर दिया, अरे मुकेश ने तो मेरे साथ ऑन एयर फ्लर्ट करना शुरू कर दिया, तो इस आरोप से मैं कैसे बचूं?
आपका दिमाग कहाँ चलता है ये आपको देख दिखता है, दिखता है जो आप कर रहे हैं वो दिखता है।
क्या? हाँ तो क्या कर रहे हैं वो वो हाँ।
मेरा हक आपको दिखा होगा कि अरे बहुत टाइम बाद मैडम आई और हम लोग ने पहले कितने सारे प्रोग्राम्स इकट्ठे किए, और मुझे, मैं मुकेश जी को जानती हूँ, मुकेश जी मुझे जानते हैं, सो you know.
हाँ।
And I will tell all the women, all the men, don't cross that thin line, don't cross it.
हाँ। एक जैसे मान लीजिए
The moment you cross that thin line, the moment you are bad and dirty at that thin line, you are in trouble, male or female.
जैसे एक सिंपल मैसेजेस हैं, व्हाट्सएप पे चलता है आजकल, गुड मॉर्निंग गुड नाइट, है ना? सिंपली आप मुझे भेज रहे हैं, मैं आपको भेज रहा हूँ, जब तक हमारी बातचीत ठीक चल रही है, अच्छे लग रहे हैं, तब तक ठीक है। बाद में एक दिन दिखाने लगे कोई भी मेल या फिर देखो यार सुबह सुबह मैसेज कर देता है या करती गुड मॉर्निंग, रोज़ रात को 11 बजे मैसेज करता है गुड नाइट। ये वाली जो चीज़ें हैं जो इशू बना ली जाती हैं, इनसे कैसे बचें, करें ना करें?
हाँ, बहुत सारी चीज़ें हमें नहीं भी करनी चाहिए।
मतलब जो दर्शक जो दर्शक हमारे देख रहे हैं, जैसे क्योंकि हमारा जो मकसद है, आप दूरदर्शन में रही हैं, मैं दूरदर्शन में रहा हूँ, तो हमारा मकसद क्या होता था? एजुकेशन, इंफॉर्मेशन, then entertainment. तो इस कार्यक्रम के माध्यम से अंत में जो लड़के इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, लड़कियां देख रही हैं, औरत पुरुष जो भी देख रहे हैं, उनको क्या मैसेज देना चाहेंगे कि सीमा क्या हो? क्योंकि सीमा जो तय करने वाली लाइन है उसका पता ही नहीं है।
लाइन है।
कभी तो आपको जो मेरा मजाक है बहुत अच्छा लग रहा है, कभी कभी लगेगा यार ये बकवास बहुत करता है। हाँ।
हम्म हम्म। मुकेश जी, एक बड़ा जेन्युइन मैसेज मैं आपके दर्शकों को और स्पेशली यूथ को देना चाहूँगी। Be very genuine to yourself. If you are genuine to yourself you will never get defeated. कभी डिफीट नहीं मिलेगा आपको। If you are not genuine to yourself, अच्छा आज मुकेश को फंसाना है, बताती हूँ मैं इसे।
हम्म।
जैसे आजकल आप सीरियल्स देखते हैं ना, दुल्हन दुल्हा बहू जैसे ही घर आती है वो पैर से गडवा फेंकती है और फिर अंदर से अब मैं इसे बताऊंगी।
हाँ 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 एक
जब तुम्हारी पहले ही घुसते ही मानसिकता ही है अब मैं इसे बताऊंगी, तो फिर आप परिवार कैसे बनाओगी?
हाँ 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 और वो बताने वाले, हाँ वो सास और बहू चाहे दोनों में से कोई भी हो।
तो तुम तो फिर बताने बताने में ही निकल जाओगी, है ना, परिवार पूरा, है ना।
हाँ हाँ
अगर तुम्हारी इंटेंशन डर्टी है, if you are not fair to yourself, if my intention is bad कि मुकेश को फंसाना है, तो आप कभी सफल नहीं होंगे। फंसा दिया एक बार, फंस गया वो, ठीक है, लेकिन what about you?
हाँ तुम्हारी रैपो भी तो हाँ।
And and same is with boys. अच्छा इस लड़की के मैं दिखाता हूँ, इसे रास्ता बड़े भाव दे रही है, अच्छा ये नहीं कर रही, इसको कर, एक बार कर दिया, what about your future?
और ये जैसे आप
And believe me, believe me, this is truth of life, truth of universe, truth of nature. Whatever you do comes back to you. ये आपके कर्मास है, कर्मास भी वापस आते हैं।
यस, ये बात मैंने प्रोग्राम के बीच में भी कही ना कि जो कुछ होता है वो वापस मिलता है।
कल बड़ी अच्छी बात एक बताऊंगी, वापस आता है। एक बड़ी अच्छी बात बोलूँगी, थोड़े दिन पहले ना एक कार्यक्रम में मैं थी आ, किसी टीवी चैनल पे, राम के ऊपर चर्चा थी कि राम को कुछ लोग नहीं मानते, विपक्ष तो खास तौर से नहीं मान रहा। तो मैंने कहा, जो मेरे साथ पैनल पे थे, आप स्क्रॉल आउट करके देख लीजिए, जो मेरे साथ पैनल पे थे वो विपक्षी थे, तो कहते राम को हम नहीं मानते। मैंने कहा मैं आपके पिताजी की शव यात्रा पे हाजिर थी, मैं मौजूद थी, गवाह हूँ, फोटोज़ में भी होगा, और आपके पिता की शव यात्रा आप कंधा दे रहे थे, आपका दूसरा भाई और और रिश्तेदार, आप एक ही बात बोल रहे थे।
राम नाम सत्य है।
अगर आप तब राम नाम सत्य बोल रहे थे तो आज राम नाम झूठा कैसे हो गया?
नहीं, वो थोड़ा सा कंपटीशन इतना पैदा कर दिया ना कि लगता है कि जैसे राम का नाम लेंगे तो हम भाजपा का समर्थन कर रहे हैं।
सो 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 कर्म आपके हैं, आपको कैसे करने हैं।
हाँ हाँ हाँ
आप धार्मिक हैं, लोगों को दिखाते हैं, लेकिन राम को नहीं मानना चाहते। Then he said,
नहीं, राम को मानना चाहते हैं, पता नहीं उनको लगता है कि शायद आज हम जय श्री राम कहेंगे तो लगेगा कि भाजपा के समर्थक हैं।
then जी अच्छा, जय जय श्री राम कहेंगे तो भाजपा का, इस बात पे भी बहस हुई।
हाँ हाँ
जय श्री राम नहीं बोलूंगा, जय सिया राम बोलूंगा। मैंने कहा भाई जय सिया राम बोल ले, सिया किसकी थी?
<laughs> हाँ।
राम की थी ना, तो राम थे ना, बस हो गया मेरा काम।
तो आज की ये जो खूबसूरत हमारी बातचीत रही, इसका लबो-लबाब अंत में यही निकलता है कि अगर आप सच्चे हैं, पक्के हैं और अपने उसूलों पे चलते हैं, सच्चाई का साथ देते हैं, तो दुनिया की कोई ताकत आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकती। अगर आप किसी का बुरा चाहते हैं, इल इंटेंशन है आपकी, फिर आप महिला हों पुरुष हों, आप जैसे कर्म करेंगे वैसे फल देगा भगवान।
बस don't don't cross that thin line for men and women both, for youth specially, don't cross that thin line.
ये
छोटी सी लालच के लिए बड़ा उपयोग मत करें, वो बड़ा उपयोग आपकी ज़िंदगी को बहुत बड़ा कर देगा, बहुत दूर कर देगा।
और जब वो किसी चीज़ का हम फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं महिला के तौर पे या पुरुष के तौर पे, फिर वो दूसरों को भी दिखाई देती है और वो शायद आपकी आदत बन जाती है, फिर वही शायद उस खड्डे में आपको लेकर गिर जाती है जो खड्डा आप किसी दूसरे के लिए खोद रहे हैं।
के लिए खोदा होता है। ये तो पक्की बात है, जो आप खड्डा दूसरे के लिए खोदते हैं आप ज़रूर उसमें गिरते हैं। मैं प्रूवन इस बातों को कभी बैठेंगे ऐसी बातों के लिए, ऐसे मुहावरों के लिए, तो मैं आपको साबित भी करके दिखाऊंगी।
जी, आज का जो प्रोग्राम है इसको हम यहीं पर विराम देते हैं, लेकिन आपसे गुजारिश करते हैं कि आप इसी तरीके से आती रहिए, मुस्कुराती रहिए और ज्ञान की बातें हमें बताती रहिए। फिलहाल इसको अब यहीं पर विराम देते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया।
And girls be strong, men be fair, and both of you live long. Thank you.
अब इस शो को यहीं पर विराम देने का समय आ गया है। उम्मीद ये करते हैं कि जो भी आपके जहन में सवाल थे उन तमाम सवालात का जवाब रेणु भाटिया ने आपको दिया, आप तक पहुंचा। इस प्रोग्राम के माध्यम से हम आगे भी आपसे मिलते रहेंगे, अनेक नेताओं को, लोगों को आपसे मिलवाते रहेंगे। फिलहाल मुकेश राजपूत शो को यहीं पर विराम देने का समय आ गया है, लेकिन आप कहीं मत जाइए, बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि शो के बाद भी SuryaSamachar पर खबरों का सिलसिला हमेशा की तरह लगातार जारी है। बने रहे हमारे साथ।